तो यहाँ पे दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आज जिस लोन एप्लीकेशन के बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगा, यहाँ पे क्विक लोन आप ले सकते हैं, पाँच लाख तक का आपको आसानी से यहाँ पे लोन मिल सकता है। वही दोस्तों बात करें यहाँ पे आपको जो स्टेप फॉलो करना है, बहुत ही सिंपल स्टेप फॉलो करना है। अगर आपको लोन को अप्लाई करना है, सिंपली आप अप्लाई करेंगे, अपने डिटेल को फिल करके आपको अप्रूवल लेना है, यहाँ पे सबमिट करेंगे अपने डॉक्यूमेंट को, उसके बाद जो लोन का अमाउंट है आपके अकाउंट में डिस्पर्स किया जाएगा। तो यहाँ पे टोटली दोस्तों आपको चार स्टेप को फॉलो करना है यहाँ पे आपको अगर लोन को लेना है। अगेन हम वीडियो में दोस्तों यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आपको कुछ बेसिक डिटेल को यहाँ पे आपको देखना है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे लोन का जो अमाउंट चूज करते हैं, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना टेन्योर को चूज करना है। यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा कि कितना आपको ईएमआई रखना है या कितना आप पे कर सकते हैं, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट देखने को मिलता है, कितना आपको इंटरेस्ट लगाया जाता है। अगर आपको सारा कुछ अच्छा लगता है तो फर्दर आप प्रोसीड करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक इंस्टेंट अप्रूवल मिलेगा, यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन का आपको मैसेज देखने को मिलेगा, you are eligible to the loan of इतना, आपको जितना का भी लोन अप्लाई करना है यहाँ पे दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। और नीचे आपको कंप्लीट योर एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है, सिंपली आप उस पर क्लिक करके एप्लीकेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। अगेन दोस्तों यहाँ पे आपको अप्लाई करने के दौरान यहाँ पे आपको केवाईसी करना होता है, जो कि डिजिटली आपको करना है। यहाँ पे आपको एक सेल्फी लेनी होती है, पैन कार्ड को अपलोड करना होता है, प्रूफ ऑफ एड्रेस आपको अपलोड करना होता है, जैसे कि यूटिलिटी बिल हो गया या आपका बैंक का अगर स्टेटमेंट है तो यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। और एक सिग्नेचर आपको करना है, जैसा कि अपने पैन कार्ड या आधार कार्ड में आप करते हैं उस तरह का आपको सिग्नेचर करना है, तब जाके आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट होता है। उसके बाद आपको अगर अप्रूवल मिलता है तो आसानी से आपको लोन मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों इस एप्लीकेशन के बारे में हमने थोड़ा सा यहाँ पे डेमो देख लिया है। अब चलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं एप्लीकेशन के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे ये जो एप्लीकेशन है आपको बहुत ही फ्लेक्सिबल पेमेंट का ऑप्शन देती है, लोवेस्ट इंटरेस्ट आपको इंस्टॉलमेंट देखने को मिलता है और यहाँ पे आप बहुत ही ईजीएस्ट तरीके से पर्सनल लोन के अप्लाई कर सकते हैं। इनके जो पार्टनरशिप है दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे इनके लीडिंग एनबीएफसी पार्टनरशिप है। यहाँ पे आपका जो डेटा है बहुत ही सेफ है, यहाँ पे आप आराम से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, डरने की कोई बात नहीं है। यहाँ पे आपको जीरो कोलेटरल फी देना है, बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट पर दोस्तों आपको फ्लेक्सिबल रीपेमेंट का टेन्योर देखने को मिलता है और आसानी से आपको यहाँ पे लोन मिल जाता है। कंपनी दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आपको बोलती है कि your privacy is our number one priority and we understand that is our very precious to you. यानी इनका कहना है कि जो आपका प्राइवेसी है उसको हम बहुत ही ध्यान रखकर आपके लिए सारा काम करते हैं। अगेन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन से वो डॉक्यूमेंट है जो कि अगर आपको लोन लेना है तो उस समय आपको ज़रूरत पड़ने वाला है। तो सबसे पहले आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पे आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए जो कि हर किसी के पास होता है। सेल्फी दोस्तों यहाँ पे आपको अपलोड करना होता है और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे छः महीने का आपको बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होता है।
जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए होने वाली है जिनका कोई ना कोई स्टेबल मंथली इनकम है, तब जाके यहाँ पे आपको लोन मिलेगा। अदरवाइज दोस्तों अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आप कहीं काम नहीं करते हैं तो यहाँ पे आपको लोन नहीं मिलेगा। अगेन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ेंगे। कंपनी यहाँ पे खुद को बोलती है कि हम तीन स्टेप प्रोसेस है, यहाँ पे आपको दस हजार से लेकर पांच लाख तक का लोन आसानी से मिल सकता है। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आपको कंप्लीट करना होता है, कुछ बेसिक डिटेल को फिल करना होता है, केवाईसी को कंप्लीट करेंगे, इन एच को कंप्लीट करेंगे, यानी अपने बैंक डिटेल को सबमिट करेंगे, ताकि जो भी आपका रीपेमेंट अगर आप करेंगे अपने ड्यू डेट पे ईएमआई को पे करेंगे तो उसी अकाउंट से ऑटोमेटिक आपका कटेगा। तो यहाँ पे तीन स्टेप प्रोसेस होने वाला है। अगेन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे जो लोन का टर्म है उसके बारे में बात करेंगे। जो आपका लोन का अमाउंट है दस हज़ार से पाँच लाख तक आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। रीपेमेंट का टाइम है छः महीने से लेकर पाँच साल तक आपको एक बहुत ही लंबा समय दिया जाता है। एनुअल इंटरेस्ट रेट की बात करें तो सोलह परसेंट से लेकर उनचालीस परसेंट आपको देखने को मिलता है। वही दोस्तों यहाँ पे अगर मैं आपसे प्रोसेसिंग फी के बारे में बात करूँ तो दो परसेंट से लेकर आठ परसेंट आपको प्रोसेसिंग चार्ज देना होता है। यहाँ पे देखेंगे पचास हज़ार अगर आपको लोन का रिक्वायरमेंट है उसके लिए इन्होंने एक एग्जांपल यहाँ पे दिखाया है। यहाँ पे टोटल आपको जो रीपेमेंट करना होगा छप्पन हज़ार सात सौ छत्तीस रुपये पे करना होगा। यहाँ पे देखेंगे सत्रह सौ पचास रुपये प्रोसेसिंग चार्ज प्लस तीन सौ पंद्रह रुपये आपको जीएसटी पे करना होगा। और यहाँ पे जो टोटल इंटरेस्ट आपको पे करना होगा सड़सठ सौ छत्तीस रुपये आपको टोटल इंटरेस्ट पे करने होंगे। अगर दोस्तों यहाँ पे आप बारह महीने के लिए लोन के लिए अप्लाई करते हैं, पचास हज़ार का लोन का आपको आवश्यकता है, तो I hope आपको एक छोटा सा क्लैरिटी मिला होगा, आपको क्लियर हो गया होगा कि पचास हज़ार अगर आप यहाँ पे लेते हैं एक साल के लिए तो केवल आपको छः हज़ार सात सौ छत्तीस रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे। अब देखिए दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है आपके लिए मल्टीटास्किंग एप्लीकेशन होने वाली है। क्यों अगर यहाँ पे हम मल्टीटास्किंग बोल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप मल्टीपल टाइप ऑफ लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे हम नीचे आएंगे और यहाँ पे देखेंगे दोस्तों आप यहाँ पे पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप ट्रैवलिंग लोन लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। व्हीकल लोन अगर आपको लेना है अप्लाई कर सकते हैं। वेडिंग लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। रीपेमेंट लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मेडिकल लोन लेना है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रिनोवेशन लोन लेना है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कंपनी बोलती है कि हम पैन इंडिया अवेलेबल हैं, कहीं से आप हैं, इंडिया से बिलोंग करते हैं तो आपको आसानी से लोन मिल सकता है। देखिए दोस्तों हमने तो सारा कुछ यहाँ पे कवर कर लिया है। अगर आप इनके लेंडिंग पार्टनर के बारे में बात करेंगे, यानी जो इनके पार्टनर हैं, यहाँ पे आप देखेंगे इंडिया का सबसे नंबर वन फाइनेंस पे काम कर रही है मुथूट फाइनेंस लिमिटेड, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और भी नीचे इनके दो अलग से पार्टनर है जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में मैंने एप्लीकेशन के बारे में सारा डिटेल कवर कर लिया है। आइए चलिए मैं आपको बताता हूं कि आज इस वीडियो में मैं आपके सामने किस लोन एप्लीकेशन के बारे में बात कर रहा हूं। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पर दोस्तों देख सकते हैं फ़ोन पर लोन, ये एक बहुत ही ट्रेंडिंग और ये एक बहुत ही बेस्ट एप्लीकेशन है। यहाँ पे आपको पर्सनल लोन आसानी से मिल सकता है। इनके लैंडिंग पार्टनर आप देखेंगे मिलेनियल कार्ड टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलता है। वही दोस्तों अगर मैं यहाँ पे आपको रेटिंग के बारे में बात करूँ तो 3.1 रेटिंग देखने को मिलता है और सत्ताईस हज़ार ऐसे लोग हैं जो कि एप्लीकेशन का रिव्यू कर चुके हैं।
जिन लोगों ने एप्लीकेशन का बढ़िया से यूज़ किया है, यहाँ पे इनके डाउनलोड देखोगे आपको 10 लाख से ज़्यादा डाउनलोड देखने को मिलता है। तो दोस्तों अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ इस एप्लीकेशन को मार्केट में आए हुए और यहाँ पे 10 लाख लोगों ने एप्लीकेशन को यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है। डाउनलोडिंग आप इनके देखोगे 10 लाख आपको देखने को मिलता है। तो अगर आपको भी सच में दोस्तों पैसों की ज़रूरत है, अगर आपको इमरजेंसी में लोन का रिक्वायरमेंट है और अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं, आपकी सैलरी आती है दस हज़ार है, पंद्रह हज़ार है, बीस हज़ार है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, कंपनी आपको आराम से लोन देगी। यहाँ पे देखिए दोस्तों दो तीन चीज़ें बहुत अच्छी है। यहाँ पे आपको कोई भी क्रेडिट स्कोर का रिक्वायरमेंट नहीं होता है, यानी जो आपका सिविल स्कोर होता है वो अगर आपका डाउन है अप है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आपने कोई पास्ट में लोन लिया है, नहीं लिया है, समय से ईएमआई आपने पे किया है, नहीं किया है, यहाँ पे कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता है, यहाँ पे आपको आराम से लोन मिल सकता है। ये ऐसा मिनिमम क्राइटेरिया भी नहीं रखे हैं इन्होंने कि आपका जो सिविल स्कोर है 600 से ऊपर होना चाहिए, 500 से ऊपर होना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने ये भी क्राइटेरिया नहीं रखा है। और यहाँ पे जो आपका अर्निंग पोटेंशियल है, इन्होंने ये फिक्स नहीं कहा है कि आपका जो अर्निंग पोटेंशियल है पर मंथ का बीस हज़ार होना चाहिए, पच्चीस हज़ार होना चाहिए, ऐसा इन्होंने नहीं कहा है। केवल कहा है कि आपका जो सोर्स ऑफ इनकम है वो एक स्टेबल सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए और छः महीने का हम आपका स्टेटमेंट लेते हैं बैंक का, तब जाके हम आपको लोन देते हैं। तो यहाँ पे एक दो बेनिफिट आपके लिए बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। अब देखिए दोस्तों आखिरी पॉइंट पर आते हैं और यहाँ पे हर वीडियो की तरह मैं आपको यहाँ पे ये भी बोलूंगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इस एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ, अगर आपको रिकमेंड कर रहा हूँ इसका ये मतलब नहीं है कि यहाँ पे आप बिल्कुल लोन के लिए अप्लाई करिए। देखिए यहाँ पे मैं आपको हर बार बोलता हूँ कि आपको सीधा नीचे आना है और यहाँ पे दोस्तों आप रेटिंग एंड रिव्यूज़ के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आप नीचे आएंगे तो आपको ऐसे हजारों ऐसे रिव्यूज़ देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इन लोगों ने रिव्यूज़ किया है। तो यहाँ पे आप सी ऑल रिव्यूज़ पे आएंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है कि कम से कम 20, 30, 40, 50 जितना भी आपका मन करता है यहाँ पे आप रिव्यूज़ को कंसिडर करके रिव्यूज़ को अच्छे से पढ़िए और यहाँ पे देखिए कि लोग क्या बातें करते हैं, एप्लीकेशन के बारे में कैसा फीडबैक देते हैं, कैसा रिव्यू देते हैं, क्योंकि जो भी ये रिव्यूज़ होता है दोस्तों बिल्कुल जेन्युइन रिव्यूज़ होता है। अगर आप इन रिव्यूज़ को कंसिडर करके लोन कंपनी के बारे में अगर बेटर तरीके से जानना चाहते हैं ताकि आगे फ्यूचर में आपको किसी भी प्रकार का दिक्कत ना हो, तो यहाँ पे बिल्कुल दोस्तों आप इन सारी चीज़ों को कंसिडर करिए। और अगर आपको लगता है कि ये जो एप्लीकेशन है मेरे लिए बहुत बेस्ट होने वाला है, मैं यहाँ से लोन के लिए अप्लाई कर सकता हूँ, तब जाके दोस्तों आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। अब आपको सीधा प्ले स्टोर में आना है और सीधा आपको फ़ोन पर लोन एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन को भरेंगे, रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करेंगे, यहाँ पे अपने लिए केवाईसी कंप्लीट करेंगे। अगर दोस्तों आपको अप्रूवल मिलता है तो आगे जाके दोस्तों आपका बैंक स्टेटमेंट का छः मंथ का बैंक स्टेटमेंट आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा, चाहे तो पीडीएफ फॉर्म में या डॉक फॉर्म में आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको सच में यहाँ पे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी दी जाती है तो वहां पे दोस्तों आपको लोन का अमाउंट और आपको टेन्योर चूज करने का मौका मिलता है। वहां पे चूज करके आपको ई नैच करना होगा, यानी अपना बैंक डिटेल को आपको देना होगा ताकि जो भी आप अपने लिए रीपेमेंट करेंगे, पैसा कंपनी को चुकाएंगे, उसी बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कटेगा। तो जाके दोस्तों आपको कुछ देर के बाद आपका जो लोन का अमाउंट है आपके बैंक अकाउंट में डिस्पर्स किया जाएगा। I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपके लिए सारा इन्फॉर्मेशन दिया है कि कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना है, कौन-कौन सी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट रखती है। तो I hope अगर आपको वीडियो पसंद आएगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अपने भाई को सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को बिल्कुल आप Subscribe जरूर कीजिएगा। नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके अपने भाई के चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। इससे मैं बहुत ज़्यादा खुशी फील करता हूँ और मेरे को ये लगता है कि मेरी फैमिली धीरे धीरे ग्रो कर रही है और मैं एक अच्छा कंटेंट आपके लिए अपलोड करता हूं ताकि उस कंटेंट से आपको कुछ सीखने को मिलता है और वो कंटेंट आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। मिलते हैं दोस्तों आपसे कुछ इस प्रकार के नए और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।